नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का एएसएल परिवार की इस लेटेस्ट क्लास में। आज की क्लास में हम देखेंगे कि बेलन का आयतन किस तरह से निकाला जाता है और हम सॉल्व करेंगे आपकी प्रश्नावली 13.6 के क्वेश्चंस को। ठीक है, तो कल की क्लास में हमने 13.5 को फिनिश कर दिया था। हमने घन और घनाभ का आयतन किस प्रकार से निकाला जाता है इसका डिस्कशन हम कर चुके थे। आज का हमारा टॉपिक है बेलन का आयतन। क्या है टॉपिक आपका? बेलन का आयतन। ठीक है, अगर आप लोगों को ढंग से याद है, ध्यान से याद है, तो जब हमने घनाभ का आयतन निकाला था तब किस तरह से निकाला था, अगर याद है तो हमने घनाभ के आधार का क्षेत्रफल निकाला था और आधार के क्षेत्रफल को घनाभ की ऊंचाई से गुणा किया था। घनाभ के केस में हमने क्या किया था? घनाभ के केस में हमने किया था आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई। ठीक है, किस तरह से समझा था कि हम अगर आधार के क्षेत्रफल को निकाल लें और आधार के क्षेत्रफल को ऊंचाई से गुणा करेंगे तो घन घनाभ का सारा का सारा पोर्शन आपको बनता हुआ दिखाई देगा। सेम लॉजिक अगर आप बेलन के ऊपर अप्लाई करो, सेम लॉजिक अगर आप बेलन के ऊपर अप्लाई करो तो कुछ ऐसा हमारा बेलन होता है, कुछ ऐसा हमारा बेलन होता है। ठीक है, यदि मैं इस बेलन के आधार का क्षेत्रफल निकाल लूं, यदि मैं इस बेलन के आधार का क्षेत्रफल निकाल लूं और इस आधार के क्षेत्रफल को इसकी ऊंचाई से गुणा कर दूं, तो क्या आपको पूरा बेलन का क्या कहते हैं पोर्शन कवर होता हुआ दिखाई दे रहा है या नहीं दे रहा है? एक बेलन, बेलन जितना अपना क्या कहते हैं आकार घेरता है वो उसका आयतन होगा। तो यदि मैं आधार का क्षेत्रफल निकाल लूं और इस आधार के क्षेत्रफल को इसकी ऊंचाई से गुणा करूं तो आपको पूरा का पूरा बेलन बनता हुआ दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, जैसे ये एक वो है अपना लकड़ी का, ये एक आपका बेलनाकार आकृति है, ये आपकी एक बेलनाकार आकृति है, ये बेलन का आधार है, ये बेलन का आधार है जो कि एक वृत्ताकार आकृति है। यदि मैं इस वृत्त का क्षेत्रफल निकाल लूं और इस वृत्त के क्षेत्रफल को इसकी ऊंचाई से गुणा कर दूं, इस वृत्त के क्षेत्रफल को इसकी ऊंचाई से गुणा कर दूं, तो आपको पूरा के पूरा बेलन का जो पोर्शन है वो कवर होता हुआ दिखाई देगा। ये आधार का क्षेत्रफल, इसको गुणा किया इसकी ऊंचाई से, तो ये बेलन जितना स्थान घेर रहा है वो पूरा का पूरा स्थान आपको कवर होता हुआ दिखाई दे रहा होगा। ठीक है, तो बेलन का आयतन हम किस तरह से निकालते हैं? बेलन का आयतन हम निकालते हैं आधार का क्षेत्रफल इंटू ऊंचाई। क्या होगा बेलन का आयतन? बेलन के आधार के क्षेत्रफल को बेलन की ऊंचाई से हम गुणा कर देंगे। यदि आपका इसका जो आधार की त्रिज्या आर है और इसकी ऊंचाई एच है, क्या क्या दे रखा है मुझे? बेलन के आधार की त्रिज्या आर है और इसकी ऊंचाई एच है, तो बेलन के आधार का क्षेत्रफल क्या होगा? पाई आर स्क्वायर. कितना होगा? पाई आर स्क्वायर. और ऊंचाई कितनी है? एच। तो जो बेलन का आयतन होगा आपका वो होगा पाई आर स्क्वायर गुना एच, जहाँ पर आर उसके आधार की त्रिज्या है और एच बेलन की ऊंचाई है। बात को समझ पाए? नहीं समझ पाए? ठीक है, ये है हमारा बेलन का आयतन। किस तरह से निकालते हैं? बेलन के आधार के क्षेत्रफल को हम लेंगे, जो क्या है आपका पाई आर स्क्वायर है, और उसको बेलन की ऊंचाई से हम गुना कर देंगे, बेलन का पूरा का पूरा आयतन हमें मिल जाएगा। आर यहाँ पर आधार की त्रिज्या है और एच बेलन की ऊंचाई है। बात समझ में आ गई? कुछ क्वेश्चन सॉल्व करें। देखिए, ये है आपका उदाहरण नंबर तेरह। यह उदाहरण क्या बोलता है? यह बोलता है कि किसी मंदिर के खंबे बेलनाकार हैं। इस मंदिर में जो खंबे लगे हुए हैं ये बेलनाकार आकार के हैं, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। प्रत्येक खंबे का आधार 20 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्तीय क्षेत्र है और जिसकी ऊंचाई 10 मीटर है। यहाँ पर सेंटीमीटर दे रखा है, यहाँ पे मीटर दे रखा है। ये आपका 20 सेंटीमीटर है और ये आपका ऊंचाई मीटर में है। तो पहले तो ध्यान रखना है कि या तो हम सेंटीमीटर में कैलकुलेट करेंगे या मीटर में कैलकुलेट करेंगे। आगे बढ़ते हैं। तो ऐसे चौदह खंबा बनाने में कितने कंक्रीट मिश्रण का आवश्यकता होगी? मतलब वो बेलनाकार खंबे कितने कितने क्या कहते हैं सामान से बनाए जा सकेंगे? मतलब उन बेलनाकार खंभों का आयतन हमें निकालना है। ठीक है, क्या निकालना है? आयतन किसका? बेलनाकार खंबे का। क्या है फॉर्मूला? हमारा फॉर्मूला है पाई आर स्क्वायर एच, जहाँ पर आर क्या है? आधार की त्रिज्या, और एच क्या है? इसकी ऊंचाई। वैल्यूज निकालो। आर का मान कितना दे रखा है? आर का मान आपको दे रखा है प्रत्येक खंबे का आधार 20 सेंटीमीटर त्रिज्या है, तो ये है आपकी 20 सेंटीमीटर, और ऊंचाई कितनी है? एच का मान हमें दे रखा है 10 मीटर। ठीक है, तो अगर मैं सेंटीमीटर को भी मीटर में कन्वर्ट कर दूँ तो आपको मिलेगा 0.2 मीटर।
त्रिज्या कितनी है आपकी? 0.2 मीटर है और ऊंचाई कितनी है आपकी? 10 मीटर है। अब क्या करना है? मुझे बेलनाकार खंबे का आयतन निकालना है। कैसे निकालूं? वैल्यूज़ पुट कर दो। पाई का मान क्या होगा? बाईस बटे सात। आर का मान कितना है? 0.2 का स्क्वायर। एच कितना है? 10 मीटर। कोई तकलीफ़ यहाँ तक? एच आपका 10 मीटर है, इसे सॉल्व करो तो आपको मिलेगा बाईस बटे सात गुणा दो गुणा दो बटे दस गुणा दस इंटू दस। ठीक है, इस दशमलव को मैंने हटा दिया, नीचे दस ले आया, दो बार आ गया। दस से दस आपका कैंसिल हो गया, एक दस से एक दस आपका कैंसिल हो गया। क्या मान मिला हमको? हमको मान मिला है बाईस गुणा चार बटे सात गुणा दस। ये क्या है आपका मीटर क्यूब। मात्रक क्या है हमारा मीटर दे रखा है तो आयतन आपका मीटर क्यूब में निकल जाएगा। ये किस चीज़ का आयतन है? एक खंबे का। मुझे क्या निकालना है? ऐसे चौदह खंबे का आयतन। क्या निकालना है? ऐसे चौदह खंभों का आयतन। तो चौदह खंभों का आयतन क्या होगा? ऐसे चौदह बेलनाकार खंभों का आयतन बराबर इस वैल्यू को चौदह से गुणा कर दो। चौदह गुना बाईस गुना चार बटे सात गुना दस। ठीक है, अब जो जो कैंसिल हो रहा है और कैंसिल आउट कर दो। सात से काटा ये दो बार गया। सात से काटा ये आपका दो बार गया। ठीक है तो अब मुझे 22 को आठ से गुना करना पड़ेगा और कोई ऑप्शन मेरे पास नहीं है। क्या आ गया? ये 22 गुना आठ आ गया, नीचे 10 से भाग दे रखा है आपने। आठ से किया 16 मतलब जो आयतन निकलेगा वो आपका 17.6 मीटर क्यूब निकलेगा। क्लियर है? देख लो एक बार, कोई दिक्कत हो तो बताओ। बहुत सिंपल है, बेलन का आयतन निकालना हमने सीख लिया था, आधार का क्षेत्रफल इंटू ऊंचाई, जो कि पाई आर स्क्वायर एच के बराबर है। ये हमने निकाल लिया। क्या करना है? मंदिर के अंदर चौदह खंबे लगे हुए हैं, वो उसमें कितनी कंक्रीट लगेगी ये मुझे निकालना है, मतलब बेलनाकार खंबे का आयतन निकालना है। एक का आयतन निकाला मैंने, इतना निकल के आया। इसको जानबूझ के मैंने सॉल्व नहीं किया कि हो सकता है आगे जाकर कुछ कट जाए और कैलकुलेशन थोड़ी आसान हो जाए। एक खंबे का आयतन आ गया, ऐसे चौदह खंबे का आयतन चाहिए, चौदह से गुणा कर दो, आंसर आ जाएगा। सिंपल है। आगे बढ़ूं, चलिए अब हम लेते हैं आपका क्वेश्चन नंबर, उदाहरण नंबर चौदह। क्या लेते हैं आपका उदाहरण नंबर चौदह। देखिए, रमजान के एक मेले में भोज्य पदार्थों के एक स्टॉल पर दुकानदार के पास आधार त्रिज्या 15 सेंटीमीटर वाला एक बर्तन था। क्या था?
त्रिज्या 15 सेंटीमीटर वाला एक बर्तन था, जो कि 32 सेंटीमीटर की ऊंचाई तक संतरे के जूस से भरा जा सकता था। आधार की त्रिज्या 15 है, ऊंचाई आपकी कितनी है? 32 सेंटीमीटर है। जूस को 3 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले बेलनाकार गिलासों में 8 सेंटीमीटर ऊंचाई तक भरकर 3 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले 8 सेंटीमीटर ऊंचाई तक भरकर तीन रुपए प्रति गिलास की दर से बेचा जाता है। जूस को पूरा बेचने पर दुकानदार को कितनी राशि प्राप्त होगी, ये हमें बतानी है। क्या है सवाल? एक दुकानदार है, जूस की एक दुकान है, जिसके पास, उसके पास एक बेलनाकार बर्तन दे रखा है, जिसमें वो संतरे का जूस अपना डालता है। कुछ ऐसा एक बड़ा बर्तन है बेलनाकार, जिसकी आधार की त्रिज्या मुझे पता है और ऊंचाई मुझे पता है। ठीक है, आगे क्या बोलता है? आगे ये बोलता है कि इस बड़े ग्लास में से जूस को, पहले इस बड़े ग्लास जूस निकाला और बड़े ग्लास में जूस भर लिया। फिर आपने क्या हुआ छोटे छोटे ग्लासों में भर के उनको बेचना स्टार्ट कर दिया। एक जो छोटा कांच का ग्लास है वो आप तीन रुपए में बेच रहे हो, ठीक है। और ये जो छोटा ग्लास है इसकी जो त्रिज्या है वो तीन सेंटीमीटर है और ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है। आपको ये बताना है कि यदि एक छोटे ग्लास को आप तीन रुपए में बेच रहे हो तो टोटल कितनी कमाई आपकी होगी। मतलब दूसरे तरीके से बात करूँ तो जो आपका बड़ा बर्तन है, बड़ा कंटेनर है, उसके अंदर जो जूस आया है उस जूस से आप कितने छोटे ग्लास भर पाते हो। अगर आपने ये निकाल दिया तो आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्या बोला मैंने? ये जो आपका बड़ा बेलनाकार बर्तन है इसको आपने जूस से भर दिया, ठीक है। फिर आपने अगर ये निकाल दिया कि ये इतना जो जूस आपके बड़े बर्तन में है इस जूस से कितने छोटे गिलास भरे जा सकते हैं, अगर ये संख्या आपके पास आ गई तो आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। फिर तो कुछ नहीं है, जो गिलासों की संख्या आएगी उसको तीन से गुणा कर देंगे, ठीक। तो ये कैसे निकालें, ये नंबर कैसे निकालें कि बड़े बर्तन से कितने छोटे ग्लास भरे जा सकते हैं। देखो, यदि मैं बड़े बर्तन का आयतन निकाल लूँ तो मुझे जूस का आयतन मिल जाएगा, ठीक है। बड़े बर्तन का आयतन निकाला मतलब आपने जूस का आयतन निकाल लिया। और भाई जितना जूस बड़े बर्तन में था, मतलब जितना आयतन बड़े क्या कहते हैं बर्तन का है या जितना आयतन आपके जूस का है, वही आयतन तो छोटे ग्लासों में जाना है, ठीक। तो इसका जो आयतन होगा वही आयतन इन छोटे ग्लासों में ट्रांसफर होना है, परफेक्ट। तो यदि मैं बड़े ग्लास का आयतन निकाल लूँ और इसके अंदर मतलब बड़े बर्तन का आयतन निकाल लूँ और इस आयतन में मैं एक ग्लास के आयतन से भाग दे दूँ तो क्या मुझे ग्लासों की संख्या मिलेगी या नहीं मिलेगी? सोचो इस बारे में। हम क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। क्या किया मैंने? सबसे पहले क्या करूँगा, बर्तन का आयतन निकालूँगा। बर्तन का आयतन, कितना आएगा? Pi r square h. Values put करो, पाई का मान क्या रखोगे? बाईस बटे सात। आर कितना है? पंद्रह। और एच कितना है? बत्तीस। ठीक है, कितना मिल गया? आपको मिल गया बाईस गुना पंद्रह गुना पंद्रह गुना बत्तीस अपॉन सात सेंटीमीटर क्यूब। ये क्या है? बड़े बर्तन का आयतन है या आपका जूस का आयतन है? ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, एक गिलास का आयतन निकालता हूँ। क्या करता हूँ? एक गिलास का आयतन, गिलास ही बोला है ना, यह भी बेलनाकार है तो आयतन क्या होगा? Pi r square h. Value put करो, पाई का मान तो बाईस बटे सात ही आ जाना है। आर कितना है? इसकी त्रिज्या तीन है तो हम तीन का स्क्वायर कर देंगे, और इसकी ऊंचाई कितनी है? आठ, तो हम आठ से गुणा कर देंगे। क्या मिला हमको? मिला बाईस गुणा तीन गुणा तीन गुणा आठ बटे सात सेंटीमीटर क्यूब। ठीक, ये हमारे पास पूरे जूस का आयतन है, ये एक गिलास का आयतन है। अब यदि मैं पूरे जूस के आयतन में एक गिलास का अगर आयतन का भाग दे दूँ तो मुझे गिलासों की संख्या मिल जाएगी। या इसको गिलासों की संख्या से बेटर लिखो, जूस से भरे जा सकने वाले गिलासों की संख्या, मतलब उस बर्तन के अंदर कितने गिलास जूस है ये हमें निकालना है। कैसे निकालोगे? बर्तन का आयतन बटा एक गिलास का आयतन। ठीक है, अब देखो बर्तन का आयतन कितना है, ये दे रखा है आपको बाईस गुना पंद्रह गुना पंद्रह गुना बत्तीस बटे सात। भाग किससे देना है? एक गिलास के आयतन से। इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूं बाईस गुणा तीन गुणा तीन गुणा आठ, और ये नीचे सात है वो ऊपर चला जाएगा। सिंपल भाग दिया है मैंने, अगर आप एक स्टेप में नहीं समझ पाओ दो स्टेप में लिख देना। ये क्या आ गया? ये आपका बर्तन का आयतन आ गया यहां से लेके यहां तक। कहां से लेके कहां तक? बत्तीस तक ये।
ये आपका बर्तन का आयतन आ गया। ये नीचे वाला एक ग्लास का आयतन है 22 गुना तीन गुना तीन गुना आठ, और जो नीचे का सात था वो ऊपर चला गया भाग देने के कारण। अब जो जो चीज कैंसिल है उसको काट दो। सात से सात कैंसिल, बाईस से बाईस कैंसिल। और देखो पाँच से काटूँगा तो ये पाँच, तीन से काटूँगा पाँच बार जाएगा, तीन से काटूँगा पाँच बार जाएगा, आठ से काटूँगा चार बार जाएगा। तो पच्चीस गुना चार मुझे मिला, मुझे मिल गया है पच्चीस गुना चार मतलब सौ ग्लास। ठीक है, एक ग्लास कितने का बेचा है? एक ग्लास हमने तीन रुपए का बेचा है, तो सौ ग्लास कितने का बेचोगे? तीन सौ रुपए के। जूस बेचने से प्राप्त राशि कितनी होगी? सौ ग्लास हैं, सौ को गुना कर दिया तीन सौ से, मतलब रुपीज तीन सौ। ठीक है, कितनी राशि प्राप्त होगी? तीन सौ रुपए प्राप्त होंगे। कैसे किया हमने? पहले बड़े बर्तन का आयतन निकाला, फिर एक ग्लास का आयतन निकाला, एक ग्लास के आयतन का बड़े बर्तन के आयतन में भाग दे दिया, उससे हमें वो संख्या मिल गई कि कितने ग्लास जूस उस बर्तन के अंदर है, और एक ग्लास जूस हम तीन रुपए में बेचते हैं तो हमारे पास तीन सौ रुपए का मान आ गया। चलिए अब आते हैं प्रश्नावली तेरह पॉइंट छह पे। प्रश्नावली तेरह पॉइंट छह का क्वेश्चन नंबर एक एक बार पढ़ो और बताओ आंसर क्या निकल के आएगा। एक बेलनाकार बर्तन के आधार की परिधि क्या दे रखा है? आधार की परिधि हमको दे रखी है 132 सेंटीमीटर और उसकी ऊंचाई है 25 सेंटीमीटर। इस बर्तन में कितने लीटर पानी आ सकता है? मतलब हमें बर्तन का आयतन निकालना है। बेलनाकार बर्तन का आयतन क्या होता है? बेलनाकार बर्तन का आयतन कितना होता है? पाई आर स्क्वायर एच होता है। ठीक है, एच का मान मुझे 25 दे रखा है, पाई का मान मुझे बाईस बाई सात दे रखा है, आर का मान मेरे पास नहीं है। अगर मुझे आर का मान मिल गया तो मैं आयतन बड़ी आसानी से निकाल सकता हूं। पर त्रिज्या निकालने के लिए एक अलग कंडीशन दे रखी है कि परिधि 132 सेंटीमीटर है, मतलब प्रश्नानुसार कि जो परिधि है, आधार की परिधि बराबर 132 सेंटीमीटर। परिधि का फॉर्मूला क्या होता है? टू पाई आर बराबर 132। तो आर का मान कितना होगा? 132 upon two pi. Value put करो, 132 अपॉन टू पाई का मान 22 बटे सात। ठीक है, अब देखो अगर मैं इसको कैंसिल आउट करूँ, 11 का भाग दूँगा दो बार जाएगा, 11 का भाग दूँगा तो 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 12 बार जाएगा। ठीक है, फिर चार से कैंसिल करूँगा तो ये आपका तीन बन जाएगा। मतलब जो मेरी त्रिज्या आएगी वो आएगी 21 सेंटीमीटर। ठीक है, त्रिज्या क्या आ गई? 21 सेंटीमीटर आ गई। अब मुझे क्या करना है? आयतन निकालना है, यहाँ पर वैल्यू पुट कर दो। अब क्या करना है? आयतन निकालना है। आयतन कैसे निकालोगे? आयतन बराबर पाई आर स्क्वायर एच, सारे के सारे मान हमारे पास से उठाकर रख दो। बाईस बटे सात, आर का मान है इक्कीस का होल स्क्वायर, एच एच पच्चीस। क्या सारे मात्रक सेंटीमीटर है? त्रिज्या आपकी 21 सेंटीमीटर है, ऊंचाई आपकी 25 सेंटीमीटर है। बिंदास सॉल्व कर दो क्वेश्चन को। क्या मिलेगा? बाईस बटे सात गुना इक्कीस गुना इक्कीस गुना पच्चीस। क्या क्या कट रहा है? ये आपका तीन बार गया, ये आपका तीन बार गया। अब हमें इसको सॉल्व करना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन हमारे पास नहीं है। कुछ और ऑप्शन दिख रहा है आपको? कुछ भी नहीं है, सॉल्व भी करना है। चलो सॉल्व करते हैं। कितना है ये? है आपका 22 गुना 25 को मैंने लिख दिया है 11 गुना 50। ठीक, ये जो दो था इसको मैंने 25 से गुना कर दिया, 50 हो गया। 21 गुना तीन को मैंने लिख दिया है तिरसठ। इसको मुझे सॉल्व करना है, मतलब तिरसठ को 55 से गुना करना है। तिरसठ गुना पचपन, इतना आयतन आएगा, इतना आयतन आपका आएगा। पर आपसे क्या पूछा है? कितने लीटर पानी आना है, मतलब जो आयतन है मेरा वो मुझे लीटर में बदलना है। आयतन जो है मुझे लीटर में बदलना है। उसके लिए मुझे एक बहुत बढ़िया चीज पता है कि एक मीटर क्यूब आयतन में एक हजार लीटर पानी आता है और एक हजार सेंटीमीटर क्यूब आयतन में एक लीटर पानी आता है। एक हजार सेंटीमीटर क्यूब आयतन में एक लीटर पानी आता है, तो अगर मैं इसमें हजार से भाग दे दूँगा तो मुझे लीटर में कन्वर्ट हो जाएगा।
मतलब 34.65 लीटर पानी इस बर्तन के अंदर आएगा। 34.65 लीटर पानी इस बर्तन के अंदर आएगा। क्वेश्चन को एक बार देख लो, कुछ भी नहीं है, बेहद आसान है। परिधि से हमको त्रिज्या निकालनी है, त्रिज्या का मान आयतन के फॉर्मूले में रखना है, आपको आयतन मिल जाएगा। सेंटीमीटर क्यूब में आयतन मिलेगा, उसे लीटर में कन्वर्ट कर दोगे हज़ार से भाग देकर। ठीक है, चलिए अब हम लेते हैं question number second. Question number second को ध्यान से पढ़ो, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। देखो, लकड़ी के एक अच्छा क्वेश्चन है। लकड़ी के एक बेलनाकार पाइप का आंतरिक व्यास 24 सेंटीमीटर है। आंतरिक व्यास है 24 सेंटीमीटर और बाहरी व्यास है 28 सेंटीमीटर। इस पाइप की ऊंचाई 35 सेंटीमीटर है। पाइप का द्रव्यमान ज्ञात कीजिए और एक सेंटीमीटर क्यूब आयतन का द्रव्यमान 6 ग्राम होता है। मतलब पहला काम है हमें पाइप का आयतन ज्ञात करना। आयतन को फिर हम द्रव्यमान में कन्वर्ट कर देंगे इस रिलेशन की सहायता से। अब इसका मैं आयतन कैसे निकालूं? लकड़ी का पाइप कैसा होगा? कुछ ऐसा खोखला पाइप है। ये इसका आंतरिक व्यास है, ये इसका बाह्य व्यास है, ठीक है। इस तरह से आपका लकड़ी का पाइप बना हुआ है, इस तरह का आपका लकड़ी का पाइप बना हुआ है, ठीक, कुछ ऐसा आपका पाइप है। तो क्या करना है, लकड़ी कहाँ पर है? इन दोनों दीवारों के बीच में। ये जो पोर्शन है, इनके बीच का जो पोर्शन है, इसके अंदर लकड़ी है, अंदर से तो पाइप आपका खोखला है। तो कुल मिला के आपको ये आयतन निकालना है, कितनी लकड़ी इसके अंदर है। ये आयतन हम कैसे निकालें, ये आयतन हम कैसे निकालें? तो देखो, लकड़ी का आयतन, आयतन क्या होता है आपका? आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई, यही होता है आयतन आपका, ठीक है। क्या होता है आयतन हमारा? आधार का क्षेत्रफल गुना ऊंचाई हमारा आयतन होता है। यहाँ पर आधार का क्षेत्रफल क्या है? माना इसके जो आंतरिक व्यास की त्रिज्या है वो स्मॉल are है और बाह्य व्यास जो है उसकी त्रिज्या कैपिटल आर है, ठीक है। माना आंतरिक व्यास की जो आपका क्या है, आंतरिक वाला जो पोर्शन है इसकी त्रिज्या तो आपकी छोटा आर है और बाहर वाले की जो त्रिज्या है वो कैपिटल आर है, ठीक है। तो इस आधार का क्षेत्रफल क्या होगा? इस पाई आर स्क्वायर में से अगर मैं छोटा वाला पाई आर निकाल दूँ, मतलब आधार का क्षेत्रफल होगा आपका pi r square minus pi r square. बात को समझे नहीं समझे, ठीक है। यदि इस, ये आपका एक वृत्ताकार पोर्शन है बड़ा वाला, इसके अंदर एक छोटा वाला पोर्शन और है, ठीक है।
कुछ ऐसा शेप है, ये आपका बाहर वाला पोर्शन है, ये आपका छोटा वाला पोर्शन है। आपको क्या निकालना है? ये वाला भाग हमको निकालना है। ये वाला भाग हमको निकालना है। कैसे निकालें? यदि मैं पूरे वृत्त का क्षेत्रफल निकाल लूँ, इस पूरे वृत्त का क्षेत्रफल निकाल लूँ, ये क्या होगा? त्रिज्या कितनी है बड़े वाले वृत्त की? बड़ा आर, तो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। और इसमें से इस छोटे वाले भाग को मैं माइनस कर दूँ तो क्या पिंक वाला भाग मेरे पास बच जाएगा? इसमें से यदि इस छोटे वाले वृत्त के क्षेत्रफल को मैं माइनस कर दूँ तो क्या बीच वाला क्षेत्रफल बच जाएगा? छोटे वाले वृत्त का क्षेत्रफल क्या है? पाई आर स्क्वायर, जहाँ पर आर छोटे वाले वृत्त की त्रिज्या है। तो बड़े वाले वृत्त में से छोटे वाले वृत्त के क्षेत्रफल को मैं माइनस करूँगा तो मुझे आधार का क्षेत्रफल मिल जाएगा। तो मुझे आधार का क्षेत्रफल मिल जाएगा और गुणा मुझे ऊंचाई से ही करना है। गुणा मुझे ऊंचाई से ही करना है। ठीक है? बात समझ में आई या नहीं आई? क्लियर है? ये समझ में आ गई तो क्वेश्चन आप सॉल्व कर ही दोगे। पाई को मैंने कॉमन ले लिया, R square minus R square into ऊंचाई। वैल्यूज क्या क्या है यहाँ पे? आर मतलब बड़े वाले वृत्त की त्रिज्या कितना है? बाहरी व्यास है 28 सेंटीमीटर, तो 28 अपॉन दो बराबर 14 सेंटीमीटर। आंतरिक व्यास कितना है आपका? आंतरिक व्यास है 24 सेंटीमीटर, तो आंतरिक त्रिज्या क्या होगी आपकी? 12 सेंटीमीटर। लिख भी दो इस पे, ठीक है। बाह्य त्रिज्या आर, आंतरिक त्रिज्या, आंतरिक त्रिज्या कितना है? स्मॉल are, मान कितना है? 24 में दो का भाग दूँगा तो 12 सेंटीमीटर। क्या ये बात समझ में आई या नहीं आई? क्या ये बात समझ में आई या नहीं आई? अब तो सिर्फ वैल्यूज पुट करनी है। और ऊंचाई मुझे कितनी दे रखी है? 35 सेंटीमीटर दे रखी है। सारे मान उठाकर रख दो। पाई का मान कितना है? कुछ नहीं दे रखा तो बाईस बटे सात लिखना है। आर मतलब चौदह का स्क्वायर माइनस बारह का स्क्वायर, ऊंचाई कितनी है? पैंतीस। आगे सॉल्व करो, बाईस बटे सात A square minus B square, A plus B A minus B, तो ये आपका चौदह प्लस बारह, चौदह माइनस बारह गुणा पैंतीस। आगे सॉल्व करो, बाईस बटे सात हो गया, सात को कैंसिल भी कर सकते हो, पैंतीस से कैंसिल किया, पाँच बार चला गया, ठीक है। तो हम सात से मुक्ति भी पा सकते हैं।
कितना मिलेगा? 22 गुणा 26 गुणा दो गुणा पाँच। ठीक, इतना मान मेरा आ गया है। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? इसको लिख सकता हूँ 22 गुणा छब्बीस गुणा दस। ठीक है? 22 गुना छब्बीस गुना दस आ गया, इसको आप गुणा करो कितना आएगा? बावन। बावन को ग्यारह से गुना करेंगे दो सात पाँच। ये आपका मिलेगा five seven two zero centimetre cube. ठीक है, ये आपका आयतन आ गया है लकड़ी का। कितना आयतन आया है? Five seven two zero centimetre cube. मुझे क्या निकालना है? मुझे लकड़ी का द्रव्यमान निकालना है। एक सेंटीमीटर क्यूब का द्रव्यमान कितना है? एक सेंटीमीटर क्यूब का द्रव्यमान है पॉइंट सिक्स ग्राम। तो लकड़ी का द्रव्यमान कितना होगा? गुणा आयतन। ठीक, 0.6 गुणा आयतन कितना निकाला है हमने? आयतन हमारा निकला है 5720। इसको भी गुणा कर लो 572 को अगर मैं 6 से गुणा करूँगा, 12 1 बयालीस तियालीस चार चौंतीस। ठीक है, पॉइंट से ज़ीरो कैंसिल हो गया, आपका three four three two gram द्रव्यमान आएगा। Three four three two gram द्रव्यमान हमारा लकड़ी का आएगा। अगर आपको केजी में कन्वर्ट करना है, हजार से भाग दे दो। ठीक है, three point four three two KG ये है आपका क्वेश्चन। तो कुल मिला के जो बेसिक कंसेप्ट हमारा है कि आयतन आपका आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई के बराबर होता है। आधार का क्षेत्रफल हमें निकालना आता है, बड़े वाले वृत्त में से छोटे वाले वृत्त को माइनस करेंगे, हमें आधार का क्षेत्रफल मिल जाएगा। पाइप की ऊंचाई से गुणा करेंगे, हमें जो लकड़ी काम में आ रखी है उस लकड़ी का आयतन मिल जाएगा। एक सेंटीमीटर क्यूब आयतन का द्रव्यमान पॉइंट सिक्स ग्राम है, पॉइंट सिक्स से गुणा कर दो, जो वैल्यू आएगी आपका आपका द्रव्यमान बन जाएगी। चलिए अब हम लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन। ये क्या बोलता है? एक सॉफ्ट ड्रिंक दो प्रकार के पैकों में उपलब्ध है। एक सॉफ्ट ड्रिंक दो प्रकार के पैकों में उपलब्ध है। पांच सेंट पाँच सेंटीमीटर लंबाई, चार सेंटीमीटर चौड़ाई, एक आयताकार आधार का टिन का डब्बा जिसकी ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर है। बाकी क्वेश्चन कहाँ गया? अच्छा आगे डाल दिया। ओके ठीक है, हमारे पास दो पोर्शन है। एक जो सॉफ्ट ड्रिंक है वो आपका एक तो आयताकार मतलब घनाभ के उसमें है पोर्शन में, जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई हमको इतनी दे रखी है। लंबाई कितनी है? लंबाई है आपकी पांच सेंटीमीटर, चौड़ाई है आपकी चार सेंटीमीटर और और ऊंचाई है आपकी पंद्रह सेंटीमीटर। कोल्ड ड्रिंक के लिए एक तो हमारा घनाभ के आकार का क्या कहते हैं वो कंटेनर है, जिसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई हमें पता है। आगे देखो, व्यास सात सेंटीमीटर वाले एक वृत्तीय आधार और दस सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक प्लास्टिक के बेलनाकार डब्बा है। किस डब्बे की धारिता अधिक है और कितनी? मतलब कोल्ड ड्रिंक दो तरह की पैकिंग में उपलब्ध है। एक पैकिंग आपकी घनाभ की आकृति की है, एक पैकिंग आपकी बेलनाकार आकृति की है। घनाभ की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई हमें दे रखी है और बेलनाकार आकृति में हमें त्रिज्या है। आधार की त्रिज्या कितनी होगी? आधार की त्रिज्या या बेलन की त्रिज्या एक ही बात है, सात बटे दो सेंटीमीटर। और ऊंचाई कितनी है? ऊंचाई है दस सेंटीमीटर। तो हमें यह बताना है कि दोनों में से धारिता किसकी ज़्यादा है या दोनों में से आयतन किसका ज़्यादा है, ये मेरा सवाल है। तो घनाभकार डिब्बा का आयतन क्या होगा? लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई। ठीक, लंबाई कितनी है आपकी? पाँच सेंटीमीटर। पाँच इंटू चार इंटू पंद्रह, बीस इंटू पंद्रह मतलब तीन सौ सेंटीमीटर क्यूब। जो घनाभ की आकृति का जो आपका पैकिंग है, उसका जो आयतन है वो 300 सेंटीमीटर क्यूब आना है। अब हम चलते हैं बेलन वाले पोर्शन पर। बेलनाकार डिब्बे का आयतन क्या होगा? पाई आर स्क्वायर एच. पाई के बारे में कुछ नहीं बोला तो बाईस बटे सात रख दो। बाईस बटे सात आर है आपका सात बटे दो का स्क्वायर इंटू एच। कितना मान आएगा? बाईस बटे सात इंटू सात बटे दो इंटू सात बटे दो। एच कितना है? दस सेंटीमीटर। सॉल्व कीजिए। सात से सात कैंसिल हो गया, ये ग्यारह बार चला गया, ये आपका पाँच बार चला गया। कितना बचा? ग्यारह इंटू सात इंटू पाँच मतलब ग्यारह इंटू पैंतीस। कितना मान आएगा? ये आपका आएगा पाँच आठ तीन सेंटीमीटर क्यूब। ठीक, जो आपका घनाभकार डब्बा है उसका जो आयतन है वो 300 सेंटीमीटर क्यूब है। जो बेलनाकार पैकिंग है उसका आयतन आपका तीन सौ पचासी सेंटीमीटर क्यूब है। तो किसकी धारिता ज़्यादा होगी?
अतः बेलनाकार डिब्बे की धारिता पिचासी सेंटीमीटर क्यूब से ज़्यादा है। ठीक है, बेलनाकार पैकिंग की धारिता पिचासी सेंटीमीटर क्यूब से ज़्यादा है, बेहद आसान है, दोनों का आयतन निकालो और डिफरेंस आपका निकल जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार एक बार देखो, ये क्या बोलता है, यदि एक बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना है और उसकी ऊंचाई इतनी है तो ज्ञात कीजिए आधार की त्रिज्या। बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें दे रखा है और त्रिज्या हमें निकालनी है, ऊंचाई भी हमें पता है। बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल ये आपका होता है बेलन की परिधि, मतलब टू पाई आर को एच से गुणा कर दो, two pi r h. Value put करो सबकी। क्या पाई के बारे में कुछ बोला हुआ है? 3.14 लेना है तो रखो। क्षेत्रफल कितना है? 94.2। पाई का मान दो गुना तीन पॉइंट वन फोर एच, आर का मान मुझे निकालना है, एच का मान है पाँच। ठीक है, क्या किया, नीचे दस लगा दिया, ऊपर हमने सौ लगा दिया। आर का मान कितना निकलेगा? आर का मान निकलेगा नाइन फोर टू गुना hundred upon two three one four गुना फाइव। ठीक है, अगर कैंसिल आउट करोगे तो ये आपका तीन बार चला गया, नौ सौ और चौदह तिया बयालीस, और पाँच और ये दस बनेगा तो ये आपका दस बार चला गया। कोई गड़बड़? अच्छा, एक दस ये भी तो है, एक दस ये भी है हमारा। आर का मान निकल के आएगा आपका नौ सौ बयालीस गुना सौ बटा दस तो पहले से ही था, गुना दो गुना तीन सौ चौदह गुना पाँच। ठीक है, ये कैंसिल किया, तीन बार चला गया, मुझे मिलेगा तीन गुना सौ, नीचे क्या मिलेगा दस गुना दस मतलब सौ। दस से दस कैंसिल कर दिया, तीन सेंटीमीटर आ जाएगा। जो आपकी त्रिज्या है त्रिज्या का मान निकल के आया आपका तीन सेंटीमीटर। ठीक है, त्रिज्या का मान क्या निकला है हमारा? तीन सेंटीमीटर। आगे पढ़ो, बेलन का आयतन भी बताओ। बेलन का आयतन क्या होगा? बेलन का आयतन होता है हमारा पाई आर स्क्वायर एच. पाई का मान कितना है? तीन पॉइंट वन फोर, आर कितना है? तीन का स्क्वायर, एच कितना है? पाँच है। एच कितना है? पाँच है। तो इसे सॉल्व भी करना है। तो 314 से अगर मैं 45 को गुणा करूँगा तो मुझे कितना मिलेगा? 141.30। ठीक इतना आयतन इसका आएगा। One four one four one point three centimetre cube आयतन आएगा हमारा इस बेलनाकार आकृति का। क्लियर है? तो ये था हमारी आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन। हमने प्रश्नावली 13.6 के क्वेश्चन नंबर चार तक सॉल्व कर लिए हैं। आज की क्लास में हमने यह सीखा कि बेलन का आयतन किस तरह से निकाला जाता है, उसका मान होता है पाई आर स्क्वायर एच के बराबर। उसके अलावा आपके उदाहरण और क्वेश्चन नंबर चार तक हमने सॉल्व कर लिया है। कल की क्लास में हम इसी प्रश्नावली को आगे कंटिन्यू करेंगे और आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और ये वाला पोर्शन हमारा कल बड़ी आसानी से कंप्लीट हो जाना चाहिए। ठीक है, तो आज की क्लास में इतना ही, फिर मिलते हैं कल शाम को तीन बजे।